बिहार विद्यालय परीक्षा समिति की ओर से 30 मार्च से होने वाले d.el.ed संयुक्त प्रवेश परीक्षा के लिए आज Admit Card जारी कर दिया जाएगा। बिहार d.el.ed प्रवेश परीक्षा में भाग लेने वाले अभ्यर्थी समिति की आधिकारिक website Bihar board online dot Bihar dot government dot in पर जाकर अपने Admit Card डाउनलोड कर सकते हैं। दरअसल Bihar Board d.el.ed प्रवेश परीक्षा में सफल होने वाले अभ्यर्थी बिहार राज्य के d.el.ed कॉलेजों में सत्र चौबीस छब्बीस में दाखिला दिया जाएगा। समिति की ओर से 22 मार्च को जारी नोटिस के अनुसार उम्मीदवार अपना प्रवेश पत्र 23 मार्च से डाउनलोड कर सकेंगे। इसके साथ ही पहले से तय शेड्यूल के अनुसार d.el.ed कोर्स में नामांकन के लिए प्रवेश परीक्षा 30 मार्च 2024 से होगी। Bihar Board के अनुसार राज्य भर के 306 d.el.ed कॉलेजों के 30,750 सीटों पर नामांकन के लिए 30 मार्च से ऑनलाइन परीक्षा अलग अलग दिन दो पालियों में होनी है। बिहार d.el.ed प्रवेश परीक्षा 2024 के लिए दो लाख से अधिक छात्र छात्राओं ने आवेदन किया है। d.el.ed कॉलेजों में नामांकन के लिए प्रथम, द्वितीय एवं तृतीय मेधा सूची व नामांकन विकल्प लॉक करने, सीट आवंटन, स्लाइड अप इत्यादि की प्रक्रिया मई जून में की जाएगी। आपको बताते चले कि इस परीक्षा में शामिल होने वाले स्टूडेंट Admit Card जारी होने के बाद Bihar Board की website Bihar board online dot Bihar dot government dot in पर जाएं। होम पेज पर दिख रहे लिंक पर बिहार d.el.ed Admit Card 2024 पर क्लिक करें। उसके बाद छात्र अपनी लॉगिन डिटेल जैसे रजिस्ट्रेशन नंबर, जन्म तिथि आदि भरकर सबमिट कर दे। अब Admit Card आपकी कंप्यूटर स्क्रीन पर होंगे जिसे आप डाउनलोड कर सकते हैं। जी हाँ, बिहार विद्यालय परीक्षा समिति की ओर से 30 मार्च से होने वाली d.el.ed संयुक्त प्रवेश परीक्षा के लिए आज Admit Card जारी कर दिया जाएगा। बिहार d.el.ed प्रवेश परीक्षा में भाग लेने वाले अभ्यर्थी समिति की आधिकारिक website Bihar board online dot Bihar dot government dot in पर जाकर अपने Admit Card को डाउनलोड कर सकते हैं। दरअसल Bihar Board d.el.ed प्रवेश परीक्षा में सफल होने वाले अभ्यर्थी बिहार राज्य के d.el.ed कॉलेजों में 2024-26 में दाखिला दिया जाएगा। समिति की ओर से 22 मार्च को जारी नोटिस के अनुसार उम्मीदवार अपना प्रवेश पत्र 23 मार्च से डाउनलोड कर सकेंगे। इसके साथ ही पहले से तय शेड्यूल के अनुसार d.el.ed कोर्स में नामांकन के लिए प्रवेश परीक्षा 30 मार्च 2024 से होगी। आपको बताते चले कि इस परीक्षा में शामिल होने वाले स्टूडेंट Admit Card जारी होने के बाद Bihar Board की वेबसाइट पर जाएं, होम पेज पर दिख रहे बिहार d.el.ed Admit Card 2024 पर क्लिक करें। उसके बाद छात्र अपनी लॉगिन डिटेल जैसे रजिस्ट्रेशन नंबर, जन्म तिथि आदि भरकर सबमिट कर दें। अब Admit Card आपकी कंप्यूटर स्क्रीन पर होंगे जिसे आप डाउनलोड कर सकते हैं।